दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में जोदावाई से जुड़ी कुछ ऐसी जानकारी देंगे जो शायद ही आपने अभी तक ना पढ़ा होगा ना सुना होगा ये दिल्चस्प जानकारी हमने कुछ इतिहास के पन्नों से बटोर कर आपके सामने लाने की कोशिश किया है आप पूरा वीडियो देखिएगा काफी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी अगर आपने इतिहास की किताबों को नहीं पढ़ा है या फिर आपकी इतिहास में कोई दिल्चस्पी नहीं रही है लेकिन अकबर का नाम लेते ही आपके जहन में जोधा अकबर की एक तस्वीर सामने नजर आ जाती है क्योंकि जोधा अकबर इतिहास में एक ऐसी चर्चित जोड़ी है जो विवादों में भी रही है और जिसकी चर्चा किसी न किसी बहाने होती ही रही है आज हम इस वीडियो में आपको एक ऐसी ही जानकारी देने जा रहे हैं हाल में ही परकाशित एक किताब अपनी किताब में कुछ ऐसी ही जानकारी पेश की है उनके मताविक अकबर की पतनी का नाम हीर कुवर यानि हरकाबाई था जो आमेर की राजकुमारी थी राजस्थान में आमेर एक छोटी रियासत हुआ करती थी जहां सत्ता का संगर्ष जारी था आमेर के राजा भारमल का च्च्वाहा और उनके भाई पूरन मल के बीच काफी लंबे वक्स से संगर्ष चल रहा था पूरन मल को मुगल गवरनर मिर्जा शर्फदीन का समर्थन हासिल था ऐसे में अक्बर से राजा भारमल ने मदद मांगी और फिर सत्ता हासिल कर अपनी बेटी हरका बाई की शादी अक्बर से करवा दी अक्बर से जब हरका बाई की शादी हुई तो वो महस 20 साल की थी हरका बाई को अकबर ने मरियम जमानी का नाम दिया जब उनको एक आउलाद हुई जो आगे चलकर हिंदुस्तान का बाश्या बनी जिसका नाम जहांगीर था हरका बाई ने अकबर के सामने भी कभी हिंदु धर्म को नहीं छोड़ा और पूरी तरह से हिंदु धर्म का पालन करती रही वो अकबर की एक मात खेर मुस्लिम पत्नी थी जिनोंने अपने मजभग को नहीं बदला किताब में बताया गया है कि हरका बाई से अकबर खासे परभावित रहे और उन्होंने हरका बाई की वज़ा से गौमांस खाना भी छोड़ दिया था यहां तक की दर्बारियों के भी गौमांस खाने पर प्रतिबंद लगा दिया था उस वक्त के इतियास कार बदायुनी ने भी लिखा है कि अकबर का हिंदू के साथ होने के कारण उन्होंने गौमांस पर प्रतिबंद लगा दिया था यहां तक की उन्होंने लेसन और प्यास खाने पर भी प्रतिबंद लगा दिया था हरका बाई का रसूक मुगल दरबार में अकबर के वक्त भी था और अक्बर की मौत के बाद भी वो कम नहीं हुआ अक्बर की मौत के बाद उनके बेटे जहंगीर ने उनका शाही वजीफा दोगुना कर दिया था हरका भाई के पास 12,000 प्रुश घोड़सवारों की सेना की कमान भी थी यहां तक हरका भाई जहांगीर के दर्बार के चार खास सविस्यों में भी शामिल थी उस वक्त नील मसाले और दूसरी चीजों का कारुबार मक्का भेच कर किया जाता था 1613 इस्वी में एक बार पुर्टगालियों ने हरका भाई के जहाज रहीमी को रोका और उस पर गब्जा कर लिया तो जहांगीर इस घटना से आग बबूला हो गया और उसमें पुर्टगालियों के साथ कारुबार को बंद कर दिया और कई दूसरी सहूलतें जिसमें वजीफा शामिल था उसको भी रोक दिया यही नहीं आगरा में बने चर्च बभी जहांगीर ने ताला लगवा दिया हरका भाई के साथ भी नाफरमानी का बदला जहांगीर ने लिया दमन में पर्टगालियों को घेर कर बुरी तरह से नुकसान पहुँचाया हरका भाई जिसका नाम आज इधियास के पन्नों में जोधा भाई के नाम से कैद है राजस्थान की वो राजकुमारी थी जो जिन्दगी भर अपनी शर्तों पे जीती रही और मौत के बाद भी अपनी शर्तों पे रही हरका भाई ने 1623 सी में दुनिया को अलविदा कह दिया उनकी इच्छा के मताबिक उनकी अकबर के पास ही बनाई गई जोधा भाई का मगबरा सिकंदरा में आज भी मौजूद है जहां पर काफी संख्या में सैलानी उनके मगबरे को देखने जाते हैं जोधा भाई का मगबरा मौलिया शेली का एक बेहतरी उधारा भी है दोस्तों आज हमने जोधा भाई से जुड़ी कुछ एहम जानकारी इस वीडियो में आप से साजा की अमीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे चैनल ट्रैवल टु वीजा को लाइक किये सब्सक्राइब कीजे और इसी परकार के वीडियो को देखने के लिए हमारे साथ जुड़ीए इजाज़त देजिए फिर मिलते हैं किसी नए अस्थान पर कुछ नई चीज़ों के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत